नेक्स्ट करते हैं यार chapter second electric potential and capacitance, इसके प्रीवियस ईयर एमसीक्यू हम करने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन इसके अंदर क्या बोला गया, the electric potential V at any point X Y Z is given by this. मतलब यहाँ पे जो वी की वैल्यू है वो आप लोगों को गिवन है थ्री एक्स स्क्वायर से, वेयर एक्स जो है वो मीटर में है और वी जो है वो वोल्ट में है। आपको बताना है the electric field at a point 1 metre, 0 और 2 मीटर पे बताना, मतलब एक्स वाई जेड अलग अलग से दे रखे हैं। तो सबसे पहली बात, इस तरीके के क्वेश्चन में हम क्या करेंगे, देखो यहाँ पे जो वी है वो चेंज हो रहा है एक्स के अकॉर्डिंग। तो सबसे पहले अगर आपको इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना तो आप फॉर्मूला लिखोगे माइनस डी वी बाई में डी एक्स, ठीक है। एक्स क्यों लिख रहे हो, क्योंकि हमारी इक्वेशन में एक्स ही गिवन है, एक्स के अकॉर्डिंग ही वो चेंज हो रहा है। तो हमने सबसे पहले यहाँ पे E is equal to minus D V, V की वैल्यू कितनी है, थ्री एक्स स्क्वायर है बेटा जी। तो ये हो गया माइनस पहले से था और 3 बाहर आ जाएगा कांस्टेंट और ये हो जाएगा टू एक्स, मतलब ई की वैल्यू यहाँ पे कितनी है, ई की value is here minus six x. अब इस, इस पॉइंट को देखो, इस पॉइंट का क्या काम है, इसमें जो एक्स है वो कितना है, 1 है, तो भैया ई की वैल्यू जो है वो माइनस सिक्स है। इसका मतलब जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो माइनस एक्स एक्सिस में है, इलेक्ट्रिक फील्ड है वो माइनस एक्स एक्सिस, मतलब ई वेक्टर जो है वो माइनस सिक्स आई कैप आप लोग लिखोगे, मतलब एक्स एक्सिस में है, ऊपर से माइनस का आ रहा है तो माइनस का मतलब नेगेटिव एक्स एक्सिस में। तो यहाँ पे जो आंसर होगा वो आप लोगों का ए होने वाला है। अब बाकियों के लिए करने की जरूरत नहीं है क्योंकि इस इक्वेशन में ना तो वाई था वेरिएबल ना ही जेड था, बाकी सब तो जीरो ही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा इसके बाद equipotential at a large distance from a collection of charges whose total sum is not zero. भाई एक लार्ज कलेक्शन है चार्जेस का और उनका जो सम है वो जीरो नहीं हो रहा है, तो वो एक पॉइंट चार्ज की तरह ही है। किसकी तरह है भैया, पॉइंट चार्ज की तरह ही है। For sphere the equipotential at a large distance from collection of charges जो होती है वो स्फेयर की तरह होती है। मतलब अगर एक पॉइंट चार्ज लेते हो आप लोग, देखो जैसे कि आपने ये एक पॉइंट चार्ज लिया, इससे फील्ड लाइंस क्या होती हैं बाहर निकलती हैं, इससे फील्ड लाइंस क्या होती हैं बाहर निकलती हैं। तो यहाँ पे आप इस तरीके से बना सकते हो, क्या बना सकते हो इस तरीके से, ये इस तरीके से आप लोग बना सकते हो किसको भाई, इक्विपोटेंशियल सरफेसेस को। ये इक्विपोटेंशियल सरफेसेस है। तो यहाँ पे ये कैसे हैं, कलेक्शन ऑफ चार्जेस की वजह से, मतलब उसने बोला कि बहुत सारे चार्जेस हैं उनका सम जीरो नहीं हो रहा है, तो वो एक पॉइंट चार्ज की तरह ही कंसिडर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे बनने वाला है वो स्फेयर्स की तरह, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, ए प्लस थ्री नैनो कूलम का चार्ज है क्यू, इसको क्यू का नाम दिया गया, ठीक है। ये क्यू है जो कि है कितना, अ, three nano coulomb, is initially at rest at a distance of R one, मतलब ओरिजिन से एक डिस्टेंस तुम्हें दे दिया कि आर वन पे ये है, इतनी दूरी पे, ठीक है, इतनी दूरी पे ये है। इसको आप पहले बना लो मीटर में, तो 10 के नीचे 100 लगाएँगे तो ये मीटर बन गया, है ना, सेंटीमीटर से मीटर बनाने के लिए। अब ये बोल रहा है कि, अ, फ्रॉम ए, एक मिनट रुकिएगा, at a distance of R one centimetre from a plus Nano plus five nano coulomb charge Q is fixed at the origin, मतलब ओरिजिन पे मान लो ये ओरिजिन है, उस पर एक प्लस फाइव नैनो कूलम का एक चार्ज रखा हुआ है और उससे लगभग लगभग दस सेंटीमीटर की दूरी पे, दस सेंटीमीटर की दूरी पे कौन सा चार्ज रखा हुआ भैया, एक क्यू चार्ज रखा हुआ है जिसका नाम है plus three nano coulomb, plus three nano coulomb. अब ये बोल रहा है the charge Q is moved away from Q to a new position. अब इसको नई पोजीशन पे लिया जाता है और नई पोजीशन जो है वो कितनी दूरी पे है, वो है फिफ्टीन सेंटीमीटर। मतलब ये दस सेंटीमीटर पे था तो ये फिफ्टीन सेंटीमीटर पे है, तो यहाँ पे चार्ज पहुँच गया। In this process work done by the field is, work done by the field है तो उसी डायरेक्शन में ये इसको भेज रहा है, तो पॉजिटिव में आप लोग फाइंड आउट कर सकते हो, सीधा ही डब्ल्यू निकालो। डब्ल्यू का फॉर्मूला क्या होगा यार, के क्यू कैपिटल क्यू बाय में आर वन होगा। स्टार्टिंग में ये एक वर्क होगा, माइनस करेंगे के Q capital Q R two, जिस डिस्टेंस पे लेके जा रहे हो, बस सारी वैल्यूज़ को पुट करना है, तो वही काम किया यहाँ पे, सब वैल्यूज़ को यहाँ पे हमने पुट कर दिया, तो आंसर हमारा आने वाला है कितना, four point five into ten raise to power minus seven joule आने वाला है बेटा जी। क्लियर है? इस तरीके से आप ये क्वेश्चन कर सकते हैं। क्लियर है? क्योंकि यहाँ पे work done by the field पूछा है तो वो पॉजिटिव है, अगर एक्सटर्नल पूछता तो नेगेटिव आ जाता है यही आंसर। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट क्या बोला गया है, नेक्स्ट बोला गया a charge particle is placed between the plates of a charge charged parallel plate capacitor, it experience a force F. मतलब वो बोल रहे हैं कि जब दो चार्ज प्लेट है, मतलब किसकी प्लेट है, कैपेसिटर की, तो एक पे प्लस चार्ज होगा, एक पे माइनस पे होगा, बीच में एक चार्ज आपने रख दिया, बीच में कोई भी एक चार्ज हमने रख दिया, ठीक है, यहाँ पे कोई भी एक चार्ज पार्टिकल हमने रख दिया, तो उसके ऊपर एक फोर्स लग रही है, उसके ऊपर क्या लग रही है, एक फोर्स लग रही है। ठीक है, अब आपको पता है कि जब प्लेट्स की बात करी जाए, पैरेलल प्लेट्स, कैपेसिटर की प्लेट्स की बात करी जाए, तो ई जो होता है वो सिग्मा अपॉन में एप्सिलॉन नॉट होता है। ठीक है, सिग्मा अपॉन में एप्सिलॉन, तो एफ क्या होगा उस टाइम पे, क्यू ई होगा। मान लेते हैं कि चार्ज यहाँ पे कितना है, क्यू ई है। ओके, अब वो बोल रहा है कि if it experience a force F, if one of the plate is removed, अगर एक प्लेट को रिमूव कर दें, the force on the charge particle become, तो क्या होगा। अब मान लो आपने एक प्लेट को रिमूव कर दिया, नेगेटिव को हटा दिया, तो एक सिंगल प्लेट की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है भाई, सिग्मा अपॉन में टू एप्सिलॉन नॉट होता है वो, तो बताओ। ठीक है, और उस टाइम पे अब नई फोर्स, नया फील्ड ये हुआ, नई फोर्स लगेगी जो कि क्या होगी, क्यू इंटू नया फील्ड, तो क्यू इंटू सिग्मा अपॉन में टू एप्सिलॉन नॉट। अब आपको पता है कि भैया यहाँ पे अगर मैं देखूँ पुराने वाली फोर्स जो कि कैसे है, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट है, तो Q sigma upon epsilon naught मेरी पुराने वाली फोर्स है, यहाँ पे टू पहले से ही है, तो ये एफ डैश की वैल्यू कितनी आ गई, एफ बाई में टू आ गई या नहीं आ गई, फटाफट से बताओ, एफ बाई में टू आई या नहीं आई, फटाफट से एक बार बता दीजिए सभी बच्चे। क्लियर है? ऐसे आप लोग कर सकते हो बेटा। नेक्स्ट देखो।
नेक्स्ट देखो, क्योंकि यार यहाँ पे जैसे ही फील्ड मतलब एक प्लेट हटाई ना तो फील्ड देखो कैसे हो रहा है, फील्ड चेंज हो गया ना, एक सिंगल प्लेट की वजह से तो ये होता है गॉस थ्योरम की एप्लीकेशन कि अगर जब हमारे पास एक सिंगल शीट होती है जो वो चार्ज होती है तो फील्ड कितना होता है। नेक्स्ट देखिएगा, यहाँ पे आप लोगों को दो कैपेसिटर दे रखे हैं, दोनों Capacitance है C one and C two और उनको पैरेलल में कनेक्ट किया गया है। तो डायग्राम बना लो, ये दो कैपेसिटर हैं भैया, ठीक है, ये दो कैपेसिटर हैं, एक कैपेसिटर ये रहा, ठीक है, एक कैपेसिटर ये रहा, दोनों को पैरेलल में लगाया गया है। मान लो ये सी वन है और ये सी टू है। अब वो बोला कि if a charge Q is given to the combination, अगर कॉम्बिनेशन को एक चार्ज क्यू दिया जाता है तो कॉमन सी बात है यहाँ पे क्यू वन आएगा, यहाँ पे क्यू टू आएगा, अलग अलग चार्ज होगा पैरेलल में, वोल्टेज दोनों में सेम होगी क्योंकि पैरेलल में है। The ratio of the charge on the capacitor C one to the charge C two will be, देखो यार सी होता है क्यू बाई में वी, तो क्यू क्या होगा, सी वी होगा। अगर मान लो मुझे दोनों का रेशो निकालना है क्यू वन और क्यू टू का, तो पहले मैं क्यू वन निकालूंगा। क्यू वन कैसे लिखेंगे, सी वन वी, दूसरे को कैसे लिखेंगे Q two, C two V, V से वी कैंसिल, तो आंसर क्या आएगा सी वन बाई में सी टू, तो यही तो आंसर आना चाहिए। और ये हमारा ए में है, ये हमारा किस में बेटा जी, ए में है, ठीक है, देख लो। नेक्स्ट आप लोगों के पास इन्होंने बोला थ्री कैपेसिटर हैं, सबकी वैल्यू है फोर माइक्रोफैराड, उनको इस तरीके से कनेक्ट करना है कि जो इफेक्टिव Capacitance है वो छः माइक्रोफैराड हो जाए। भाई सबकी वैल्यू सिक्स माइक्रोफैराड है, सॉरी फोर माइक्रोफैराड है, फोर माइक्रोफैराड है, उनको इस तरीके से कनेक्ट करना है कि हमारा रिजल्ट सिक्स माइक्रोफैराड आ जाए। तो देखो यार तीनों को हम ना तो सीरीज में लगा सकते, ठीक है, तीनों को ना तो हम सीरीज में लगा सकते क्योंकि छः नहीं आने वाला, और ना ही तीनों को पैरेलल में लगा सकते क्योंकि वो तीनों को अगर पैरेलल में लगाएंगे तो बारह हो जाएगा ये, तो कुछ अलग कॉम्बिनेशन करना पड़ेगा ना, मतलब कुछ को सीरीज में कुछ को पैरेलल में। अब मैं एक काम करता हूँ कि दो को सीरीज में लगा देता हूँ, दो को लगा देता हूँ सीरीज में, ठीक है, और इन दो के सीरीज में एक लगा देता हूँ इनके पैरेलल में। देखो सबकी वैल्यू फोर फोर है, तो जो सीरीज में उनको कैसे सोल्व करेंगे, फोर इंटू फोर अपॉन में फोर प्लस फोर, तो ऊपर हुआ सिक्सटीन, नीचे हुआ एट, तो ये बन गए आप लोगों के पास कितना टू। अब ये जो टू है ये इनकी वैल्यू, इन दोनों की वैल्यू है टू, ये कितना है फोर, तो पैरेलल में डायरेक्ट ऐड होते हैं तो टू प्लस में फोर। तो मैंने क्या किया है, दो को सीरीज में लगाया, एक को पैरेलल में कर दिया, तो आप बोल सकते हो two of them connected in series and the combination in parallel to the third. Okay बेटा, नेक्स्ट देखिएगा, आगे है आप लोगों के पास अड़तालीसवां क्वेश्चन, मतलब अड़तालीसवां नहीं जो भी है वो देख लेना। ए वेरिएबल कैपेसिटर है जिसको कनेक्ट किया गया है दो सौ वोल्ट से, ठीक है, मतलब आप लोगों को वी दे रखा है टू हंड्रेड वोल्ट यहाँ पे है। If its capacitance is changed from two microfarad to this, मतलब अगर स्टार्टिंग में जो Capacitance है, मतलब स्टार्टिंग मान लो कि सी वन एक Capacitance है जो कि कितनी है टू माइक्रोफैराड है, अब उसको चेंज कर दिया गया एक नई वैल्यू पे, इसको आप सी आई या सी फाइनल की फॉर्म में भी लिख सकते हैं, तो आप इसको एक्स माइक्रोफैराड ऐसे बोल दो। The decrease in the energy of the capacitor is this, मतलब चेंज आ गया एनर्जी में, वो आपको पता है कि two into ten raise to power minus two J दे रखा है, तो वैल्यू ऑफ एक्स, इसके लिए सिंपल वही डेल्टा यू का फॉर्मूला लगाएंगे, क्या होगा half देखो फॉर्मूला जो होगा यू के लिए वो होगा हाफ सी वी स्क्वायर का फॉर्मूला होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे वी भी दिया हुआ है और यहाँ पे साथ में आपको Capacitance भी दी हुई है, तो यही फॉर्मूला लगाएंगे तो ये होगा half C one V one square minus half C two V two square. तो हाफ तो बाहर आ गया भाई, देखो यहाँ कौन है, two into ten raise to power minus two है, हाफ बाहर आ गया। सी वन की वैल्यू कितनी है भाई, देखो दोनों के अक्रॉस जो वी की वैल्यू है वो एक तरीके से क्या रहने वाली है, सेम रहने वाली है, ठीक है, क्योंकि ये क्या है, वेरिएबल कैपेसिटर है। और एक मिनट, हम इनिशियल और फाइनल की फॉर्म में लिख रहे हैं ना, तो वी की वैल्यू तो सेम ही रहने वाली है भाई। पहले भी वी 200 था और बाद में भी वी कितना है, 200 ही रहने वाला है, बाद में भी वी कितना रहने वाला भाई, 200 ही रहने वाला है। इनिशियल और फाइनल की बात कर रहे हैं, तो वी वन एक तरीके से बाहर आ गया, ठीक है, तो वी वन को बाहर लिखा तो वो 200 का स्क्वायर हो गया, अंदर रह गया C one minus C two, तो ये हुआ वन बाई टू इंटू में टू हंड्रेड इंटू में टू हंड्रेड, और ये हो गया सी वन कितना भाई, टू माइक्रो, तो two into ten minus six minus x into ten minus six, ये हो गया। तो इसको सॉल्व करो, आंसर आ जाएगा वन माइक्रोफैराड। क्लियर है बेटा, इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। ये थे हमारे सेकंड चैप्टर के प्रीवियस ईयर एमसीक्यू। अब बारी है थर्ड चैप्टर की, चलिए वो भी करते हैं।